नमस्का दोस्तों मैं दीपक पंडेग और फिर से आपके अपने यूटूब चैनल में हाथिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम बात करेंगे में प्रवेश को लेकर जी या दोस्तों जिनों नभी प्रवेश के लिए फॉर्म बढ़ा हुआ था आपको जो है उसकी फीस जो पहली इंस्टॉल्मेंट है पहली किस्त है वह आपको MP online की website पर जाकर आपको पेट करना होगा जब जो आपका जो है अब एदर फॉर्म संख्या आपको मिला हुआ है उसी के जरी आप लॉगिन लेकर और आप अपना फीस जो है पेट कर सकते हैं suppose that अगर आपका जो है दो से अधिक दो तीन कोर्सों में जो है आपका merit list में नाम आ गया है तो आपको वहाँ पे एक कोर्स में प्रवेस लेना है उसको चुनने के लिए आपको मौका दिया जाएगा drop down list में आपका जो है जिसमें आपको प्रवेस लेना है उसको चुनकर आप आगे बढ़ेंगा पहले installment वहाँ पे जमा कर सकेंगे इसके उससे पहले आपको क्या करना है वो भी दिचान लिए दोस्तों आप फीज जमा करें उससे पहले आपको जो है आपके सारे जो सैच्छिक योगिता है जो भी आपका रक्षर सर्टिफिकेट है उसको आपको जो है email के द्वारा JPG या PDF form में उसको स्कैन करके सबको merge करकर एक ही folder में या जो है एक ही email में आपको वहाँ पे send करना होगा कहा पे send करना है उसकी email ID कैसे मिलेगी आप हमारे टेलिग्राम चनल से जुड़ जाएगा वहाँ पे मैं सारी detail आपको जो है send कर दूँँआ ठीक है और अनमहत्वकूल लिंक्स आपको जो है वीडियो के description में भी मिल जाएगा अब हम बात करते है कि जो है कैसे आपका जो है classes वगरा कैसे चलेंगी तो एक October से आपकी जो है अच्छा है प्राराम हो जाएगी और जो है 2 September तक आप जो है अनुआर रूप से इसको जो है आप आपका जो भी email करना है उसको 2 September तक आप जो है उनुआर रूप से उसको कर दीजेगा अब भीजना क्या क्या है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं तो आपको एक जो है application form डाउनलोड करना पड़ेगा उसका print निकालना पड़ेगा प्रिंट निकालने के बाद उसको अच्छे तरीके से आप फिल करके पाकाय दे उस form को English में form है उसको जो है block letters में जैसे भी उसमें निर्देश दिया गया उसको भरके उसमें एक फोटो चस्पा करके मोहर उसमें जो है अपनी फोटो जो है पेश्ट करके आपको जो है application form औ अगर आपके पास last year की नहीं है तो second year तक की सारे जो original मार्शीट है वो आपको बेजना होगा यही हाल आपका intermittent में अगर आपके पास अभी मार्शीट नहीं है तो हर हाल में आपको जो है original मार्शीट 25 सेप्टेमबर तक वहाँ पर देना होगा और बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास मूल अंक प्रती नहीं है टीशी नहीं है और आपका टीशी मतलब transfer certificate, character certificate और migration certificate इतनी चीज़े नहीं है तो आपको एक वचन पत्र भी दिया हुआ है उसको आप download कर लेजेगा उसको print करा के वहाँ पर आपके पास क्या-क्या नहीं है उसको fill करके अनीची अपना जो है declaration से संबन देते हैं कि मैं जो है जब ही course कर रहा हूं तो मैं जो सिर्फ पढ़ाई करूँगा मैं कहीं पे job वगएरा नहीं करूँगा मैं पूरा जो है अच्छे से जो भी विश्विद्याले का जो rules and regulation है उसका मैं पालंग करूँगा और मैं किसी भी नकल वगएरा सम करके उसको scan करना है इसके बाद आपका high school की मूल अंक प्रती और अगर आपका मार्शीर certificate दोनों जो है अलग-अलग है आपको अलग-अलग scan करना होगा इसके लावा 11 का अगर आपका 12 था आगया तो वो भी यह आपका जो है graduation वालों के लिए है अगर आप जो है PG course में admission वह पर जो है जो भी cash certificate होता हूँ आपको यह सब चीजे scan करके आपको पर्टिकुलर एक email ID पर भेजना होगा और subject में आपको कैसे लिखना है वो मैं बता देता हूँ admission space 2021 फिर आपको high pen देना है और आपका नाम लिखना फिर space देना आपका किस course में chain हुआ है जैसे BA in mass communication में हुआ है वो किस category में हुआ है जैसे MP journal में हुआ है या open में हुआ है open rank में हुआ है तो किस में इतना आपको subject line में लिखकर और सब कुछ आपका जो है application form और इदर की गोशड़ाए वचन पत्र यह सब जो है आपको वहाँ पर जो भी scan किया हुआ हूए सब वहाँ पर mail करना हो तो उसको अलग mail पर भीजना है अगर आपका जो है digital पत्र गायरता है या mass communication करना चाहते है तो अलग है अब इस तरीके से आप जो है अच्छा होस्टल की बात कर ले तो होस्टल की फीस आपकी जो है 20,000 रुपए है 22,000 रुपए आपकी जो फूडिक का चार्ज है और यह अ ठीक है दोस्तों अब हमागे बात कर लेते हैं अगर आपको जो है किसी भी चीज की problem होती है कोई भी चीज आपको नहीं समझ में आता है तो आपको क्या करना है जो भी आप जो भी जो है notification जारी हुए वहाँ पर जो है जो particular आपके जो course coordinator है उनका number दिया हुआ है आप जो है उनसे contact कर सकते हैं उनको call करके बिनमरता पुर्वक आपके जो भी प्रश्न है उनको आप जो है उनसे पूछ सकते हैं और मुझे पूरा आशा है कि आपके जो इतने भी सवाल है उसके जवाब आपको वो देंगे और आपका सवाल इन तरीके से जो भी difficult हो क्योंकि जो सारी अगर आपको बताया गया है पहले से उसको उसी कुछ आप पूछेंगे तो वो थोड़ा सा बताने में वो होंगे जो प्रशना difficult है जिनका उत्तर आपको अभी तक नहीं मिल पाया है वो प्रशना पूछ सकते हैं आप सब्सक्राइब कि आप जो है फॉर्म इधर आपका मेर वो फीज पूरी आपको जो है नियमा उसार वापस कर दे जाएगा फीज कितने लेगेगी उसकी भी बात कर लेते हैं तो यमे जितने हैं यमें मास कम्निकेशन यमें जलनी जमें इन जो है डिश्टल जलनी जमें इडवर्टाइजिंग और पब्लिंग रिलेशन इसमें अगर हम बीए कोर्स की बात करें तो बीए इन मास कम्निकेशन और आपके जो है बीए इन डिश्टल जलनी जमें इस तरीके से जितने भी ग्रेजुएशन लेवल के जो है उसमें आपको जो है 14,630 रुपए फर्ष्ट इस्टार्में में भरना है उसके बाद आपको टोटल से भी जूड़ सकते हैं दोस्तों जल्दी मिलते हैं आप से नई वीडियो में तब तक के लिए बाद आए